वेल, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टेक Durable के फ्रेश एपिसोड में। तो आज हम बात करने जा रहे हैं डेटा dissemination के बारे में, जो कि एक टॉपिक आता है हमारे mobile computing सब्जेक्ट में। तो डेटा dissemination मतलब कुछ नहीं होता है, सिंपल सा एक टर्म है dissemination और डेटा। तो डेटा का dissemination मतलब dissemination मतलब होता है कि अगर हम किसी चीज़ को बहुत सारी जगह बांट दें या फिर बहुत सारी जगह ब्रॉडकास्ट कर दें किसी चीज़ को, तो उस चीज़ को हम बोलते हैं dissemination. तो डेटा dissemination में क्या होता है कि हमारे पास एक डेटा होता है, उसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं अलग-अलग mobile computing डिवाइसेस में। तो इसके डेफिनेशन हम पढ़ लेते हैं। Data dissemination means distributing and pushing data generated by a set of computing system और broadcasting data from audio, video and data services. तो ये ब्रॉडकास्टिंग डेटा और वीडियो, ऑडियो डेटा सर्विसेज के लिए आप एग्जांपल ले सकते हैं यूट्यूब का। तो जैसे कि मान लीजिए मैंने अभी यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करा, तो यूट्यूब क्या करेगा, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उन सबको जो है ब्रॉडकास्ट कर देगा मेरी वीडियो का लिंक, और आप जैसे यूट्यूब ऐप खोलेंगे तो आपको मेरी वीडियो देखने को मिल जाएगी। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आगे बढ़ते हैं। डेटा dissemination में आपको बस डिस्ट्रीब्यूट करना है डेटा को। The output of data is sent to mobile devices, जो कि जैसे कि मेरा वीडियो है जो आपके मोबाइल डिवाइसेस में पहुँच जाएगा। The mobile devices can select, tune and cache the required data items which can be used for application programs. तो अब मोबाइल डिवाइसेस क्या कर सकते हैं कि उनकी इच्छा हो तो अब उसे कैश कर सकते हैं, उसको रिक्वायर्ड डेटा को डाउनलोड कर सकते हैं, उसको प्ले कर सकते हैं। तो इस तरह से ये काम करता है। एक बार डेटा मोबाइल डिवाइस तक पहुँच गया, उसके बाद में मोबाइल डिवाइसेस तय करते हैं कि वो उस डेटा के साथ क्या करना चाहते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर एक और डेफिनेशन मैंने बनाई है, तो इसकी एक और डेफिनेशन ये हो सकती है कि data dissemination means distributing and pushing data generated by sensors और computing system to mobile devices. तो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटिंग पुशिंग करनी है हमें डेटा की, जो कि एक किसी कंप्यूटर सिस्टम ने बनाया है और उसकी डिस्ट्रीब्यूशन करना है हमें मोबाइल डिवाइसेस में। तो ये आप सिंपली आप समझ ही गए होंगे कि यूट्यूब वीडियोस कैसे काम करती है, ठीक है। फिर उसके बाद में हम बात करते हैं there are two information delivery method. तो यहाँ पर अब डेटा तो आ गया है यूट्यूब के पास, ठीक है। तो अब वो, वो यूट्यूब जो है कैसे अब उस डेटा को डिलीवर करे आपके मोबाइल तक, तो उसके लिए दो इंफॉर्मेशन डिलीवरी मेथड होते हैं। एक होता है पॉइंट टू पॉइंट एक्सेस, एक होता है ब्रॉडकास्ट, ठीक है। <clears throat> तो ब्रॉडकास्ट और पॉइंट टू पॉइंट एक्सेस दोनों अलग-अलग तरीके की चीज़ें हैं। अब पॉइंट टू पॉइंट एक्सेस में क्या हो सकता है कि आपको इसको समझने के लिए ये समझ लीजिए कि आप यूट्यूब पे जाके सर्च करते हैं data dissemination in mobile computing, तो यहाँ पर आप एक पॉइंट है और यूट्यूब एक पॉइंट है, यूट्यूब का जो सर्वर है वो एक पॉइंट है। आपने सर्च करा तो यूट्यूब के सर्वर ने आपको वो वीडियो दिखा दी मेरी वीडियो और आपने उस वीडियो को प्ले कर लिया, ठीक है। तो ये पॉइंट टू पॉइंट हुआ, यानी कि सबको नहीं दिखाया, अगर आपने सर्च करा तभी आपको दिखाएगा। तो ये होता है हमारा पॉइंट टू पॉइंट एक्सेस। अब ब्रॉडकास्ट क्या होता है कि जैसे कि आप मेरे सब्सक्राइबर है या फिर जितने भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उन सबको जो है मेरा वीडियो का लिंक अपने आप ही ब्रॉडकास्ट हो जाएगा। तो वहाँ पर उनको कोई सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, उनके जो होम पेज पे जो है मेरा वीडियो जो है सबसे पहले आ जाएगा। तो ये जो चीज़ होती है वो होती है ब्रॉडकास्ट। तो यहाँ पर जो mobile computing डिवाइसेस है वो यहाँ पर कुछ नहीं कर सकते हैं, वो उनको वो चीज़ जो है ब्रॉडकास्ट होगी ही होगी। तो अगर आपने अभी तक मेरा सब्सक्राइब नहीं करा है मेरे चैनल को तो आप अभी ब्रॉडकास्ट से जुड़ जाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी हर एक वीडियो जो है आपको ब्रॉडकास्ट हो जाए। तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर तीन तरह के यहाँ पर ब्रॉडकास्टिंग मॉडल होते हैं, three kind of broadcast model are there. तो फर्स्ट आता है पुश बेस्ड ब्रॉडकास्ट, सेकंड आता है ऑन डिमांड और पुल ब्रॉडकास्ट, और थर्ड आता है हाइब्रिड ब्रॉडकास्ट। तो यहाँ पर पुश बेस्ड मतलब क्या हुआ कि पुश बेस्ड मतलब कि जो सर्वर है वो आपके मोबाइल डिवाइसेस पे पुश कर रहा है मेरी वीडियोस को। तो यानी या फिर मैं आपको ऐसा समझाऊँ जो सर्वर है वो मोबाइल डिवाइसेस पे अपने डेटा को पुश करने की कोशिश कर रहा है। तो वहाँ पर जो है आपके मोबाइल डिवाइसेस का कोई कंट्रोल नहीं होता है और वो जो है आपको पुश करना ही पड़ता है, यानी कि आपको लेना ही पड़ता है। तो इस वजह से इसको बोलते हैं हम पुश बेस्ड ब्रॉडकास्ट। सेकंड आता है यहाँ पर ऑन डिमांड ब्रॉडकास्ट। तो ऑन डिमांड क्या होता है कि जैसे आपने सर्च करा यूट्यूब पे तो तभी आपको, आपने डिमांड करी उस वीडियो की, तभी आपको वो जो है वीडियो दिखाई दी गई। तो इस तरह से हम उसको बोलते हैं ऑन डिमांड, यानी कि आपने जब भी डिमांड करी तो आपको ब्रॉडकास्ट हो गई। अब एक तीसरा आता है हाइब्रिड ब्रॉडकास्ट। तो यहाँ पर ये दो चीज़ें जो ब्रॉडकास्ट के अंदर आती है काम में। हाइब्रिड ब्रॉडकास्ट क्या होता है कि यानी कि ये बहुत अच्छी चीज़ होती है। ये जो मिक्सचर होता है पुश बेस्ड ब्रॉडकास्ट का और ऑन डिमांड ब्रॉडकास्ट का। तो यहाँ पर एफ रिक्वेस्ट और I request नाम की दो चीज़ें होती है। तो एफ रिक्वेस्ट का मतलब होता है फ्रिक्वेंटली रिक्वेस्ट और I request का मतलब होता है इनफ्रिक्वेंटली रिक्वेस्ट। तो यहाँ पर फ्रिक्वेंटली रिक्वेस्ट और इनफ्रिक्वेंटली रिक्वेस्ट में क्या होता है, फ्रिक्वेंट मतलब क्या हुआ कि आपको एक किसी मतलब ये एक दिन के अंदर आपको मेरी वीडियोस के लिंक आ रहे हैं, ठीक है। और इनफ्रिक्वेंटली मतलब क्या हुआ कि यानी कि आपको कभी पहले दिन एक मेरे वीडियो का लिंक दिखा, फिर मान लीजिए तीसरे दिन दिखा, फिर मान लीजिए दसवें दिन मेरे वीडियो का लिंक दिखा। तो इस तरह से ये इनफ्रिक्वेंटली काम करता है। तो अगर आप मान लीजिए मेरे सब्सक्राइबर है तो आपको एफ रिक्वेस्ट से काम करा जाएगा और आपको फ्रिक्वेंटली मेरे वीडियोस दिखाई देंगे आपके होम पेज पे। और अगर आप मेरे सब्सक्राइबर नहीं है तो I request से काम होगा और आपको जो है इर इरफ्रिक्वेंटली आपको जो है मेरे वीडियोस दिखाई देंगे यूट्यूब पे।
तो अब यहाँ पर बात करते हैं कि यहाँ पर इसका डायग्राम या फिर इसका फ्लो चार्ट कैसे काम करता है। तो यहाँ पर देख लीजिए कि यहाँ पर एक डेटा रिकॉर्ड होता है, जो कि मान लीजिए एग्जांपल के लिए यूट्यूब का डेटा सर्वर है जहाँ पर मेरे वीडियोस पड़े हैं। तो यहाँ पर यहाँ से जो है एक एल्गोरिथम में ये जो है मेरे वीडियोस जाते हैं, जो कि होता है algorithm for selecting and structuring of record. तो यहाँ से जो है एल्गोरिथम क्या करता है, ये वाला एल्गोरिथम सेलेक्ट करता है उन वीडियोस को और उन वीडियोस की स्ट्रक्चरिंग करता है जो कि आपके लिए अच्छे होंगे, जो कि आप देखने में इंटरेस्टेड होंगे, ठीक है। तो फिर उसके बाद में यहाँ से जो है अगर आप जैसे वीडियो सेलेक्ट हो जाते हैं जो कि आपको दिखाने हैं, तो उसके बाद में जो है ये नेक्स्ट एल्गोरिथम में जाते हैं, जो कि है algorithm for selecting intervals between pushes of record. जो कि अब जैसे यूट्यूब ने वीडियो सेलेक्ट कर लिया कि आपको ये वीडियो दिखाना है, पर यहाँ पर यूँ तो नहीं है कि हर दो मिनट में वो आपको, आप जैसे रिफ़्रेश करें तो वही वीडियो आपको दिखाए। तो यहाँ पर एक इंटरवल होता है, पर्टिकुलर इंटरवल होता है, उसी इंटरवल में जो है आपको वो बार बार वीडियो वो वाला दिखाया जाएगा, ठीक है। अब मान लीजिए जैसे ही आपको ये फ्रीक्वेंटली जो इंटरवल है डिसाइड होता है, फिर उसके बाद में जो है ब्रॉडकास्ट बैंडविड्थ सेलेक्ट एल्गोरिथम जो है, अब यहाँ पर बैंडविड्थ जो है सेलेक्ट करनी पड़ती है हर एक डेटा के ट्रांसफ़र के लिए। अब मान लीजिए कि ऐसा नहीं है कि आप मान लीजिए कोई ऐसे एरिया में रहते हैं कि जहाँ पर नेटवर्क की कमी है, तो वहाँ पर क्या है ना बैंडविड्थ अच्छी होनी चाहिए कि जिससे आपको जो है वीडियो देखने में कोई तकलीफ़ ना हो, ठीक है। तो अब अगर मान लीजिए आप कोई अच्छी सिटी में रहते हैं जहाँ पर नेटवर्क की कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वहाँ पर जो है बैंडविड्थ की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगी। तो यहाँ पर बैंडविड्थ का अच्छे से यूज़ करना जो कि उस एल्गोरिथम के ऊपर डिपेंड करता है कि यहाँ पर बैंडविड्थ जो है हमारी वेस्ट वेस्ट नहीं जाए, तो इस वजह से हम ब्रॉडकास्ट बैंडविड्थ सेलेक्ट एल्गोरिथम को यूज़ करते हैं। फिर उसके बाद में जो है service provider push broadcast system. अब जो है ये जो है आपका मान लीजिए यूट्यूब का ऐप है, ठीक है, तो ये जो है service provider push broadcast system है। तो यहाँ से जो है अब हर एक मोबाइल डिवाइसेस में जो है, अब जैसे मान लीजिए ये एक फर्स्ट यूज़र का मोबाइल डिवाइस है, इसी तरह से एन नंबर ऑफ यूज़र्स है यूट्यूब के पास, तो इतने सारे यहाँ पर मोबाइल डिवाइसेस हैं। और ये जो है अब उनका सिस्टम है कि किस डिवाइस को कैसे जो है यहाँ पर दिखाना है उस वीडियो को, ठीक है। तो यहाँ से जो है पुश डाउन लिंक, मतलब कि जो वीडियो का लिंक है पुश डाउन लिंक से एक मोबाइल डिवाइस पे दिया, ठीक है। अब मोबाइल डिवाइस वाले की इच्छा है तो अब इस वीडियो को देख के आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप इसका सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं, तो अब ये जो है आपको ब्रॉडकास्ट करेगा, ठीक है। नहीं तो आपको जो है ये पुश बेस्ड सिस्टम पे आ, या फिर ऑन डिमांड सिस्टम पे दिखाएगा, ठीक है। अब इसी तरह से यहाँ पर सारे एन नंबर ऑफ डिवाइसेस के लिए होता है। तो सिंगल यूज़र डेटा एक्सेस होता है, हर एक यूज़र के लिए अलग-अलग ये जो है वर्क करता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि जो मुझे वीडियोस दिखाई दे रहे हैं वो सेम आपको दिखाई देंगे, ऐसा कभी भी नहीं होगा यूट्यूब जैसे प्लेटफॉर्म पे, ठीक है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ चैलेंजेस जो कि डेटा dissemination मॉडल में आते हैं उसके बारे में हम बात कर लेते हैं, क्योंकि ये भी इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर कुछ जनरल चैलेंजेस आते हैं जो कि आर्किटेक्चर बेस्ड होते हैं, आर्किटेक्चर लेस होते हैं। जो कि जो भी मान लीजिए आपका ये जो मैंने आर्किटेक्चर आपको बताया अभी, तो उस पर डिपेंडेंट होते हैं कुछ, और कभी-कभी उस आर्किटेक्चर में फॉल्ट आ जाता है, तो इस वजह से हम आर्किटेक्चर बेस्ड चैनल चैलेंजेस को फेस करते हैं। तो यहाँ पर एनवायरनमेंट चैलेंजेस भी आते हैं। तो यहाँ पर एनवायरनमेंट चैलेंजेस में जैसे मान लीजिए आपके यहाँ पर नेटवर्क नहीं आ रहा है, तो इस वजह से आपको जो है वीडियो देखने में तकलीफ़ होगी, तो इस वजह से इनको बोलते हैं हम एनवायरमेंटल चैलेंजेस। तो इंटरमिटेंट, इंटरमिटेंट पावर, तो आपको मान लीजिए पावर सप्लाई नहीं है, इंटरमिटेंट कनेक्टिविटी नहीं है, और लॉन्ग ट्रेवल टाइम्स है, वेरिएबल पॉपुलेशन डेंसिटी है। तो मान लीजिए जहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा होगी तो वहाँ पर जो है इंटरनेट की स्पीड भी थोड़ी धीरे हो जाएगी, और लैक ऑफ सिक्योर स्टोरेज नहीं है। और यहाँ पर यूज़र चैलेंजेस भी होते हैं यहाँ पर कुछ। तो यहाँ पर होता है मोबाइल वर्कफोर्स, मान लीजिए वीडियोस तो बहुत सारे पर यहाँ पर मगर मोबाइल्स ही ना हो तो वो क्या काम के वीडियोस। और यहाँ पर यूज़र एजुकेशन लेवल भी होता है एक, कि मान लीजिए अब मैं वीडियो डाल रहा हूँ तो अगर किसी को समझ में नहीं आया तो उस वजह से यूज़र के एजुकेशन पे भी डिपेंड करता है कि वो उस चीज़ को कनेक्ट कर पा रहा है या फिर नहीं कर पा रहा है। अब यहाँ पर कुछ आर्किटेक्चर बेस्ड जो यहाँ पर आपके जो इश्यूज़ आते हैं वो आते हैं वीक कनेक्टिविटी। तो मान लीजिए आपका नेटवर्क की प्रॉब्लम है तो इस वजह से आपको जो है यहाँ पर डेटा dissemination में प्रॉब्लम हो सकती है। और यहाँ पर आता है एक सर्वर रिसोर्स कंस्ट्रेंट होता है एक, तो आपका जो सर्वर है मान लीजिए आपसे बहुत ही दूर है और यहाँ पर आपको जो बैंडविड्थ सेलेक्ट हुई है तो वो बहुत ही कम है, तो इस वजह से आपको ये एक और प्रॉब्लम दे सकता है सर्वर रिसोर्स कंस्ट्रेंट। फिर आता है location and time context dependent. तो लोकेशन और टाइम कंटेक्स्ट पे भी डिपेंड करता है कि मान लीजिए अब अप टू डेट रखना पड़ता है हर चीज़ को, क्योंकि मान लीजिए जिस लोकेशन पे आप है वहाँ पर वो चीज़ हो ही नहीं रही है, वहाँ पर उस चीज़ का चलन ही नहीं है, तो वहाँ पर अगर आपको वो चीज़ दिखाई जाए तो वो आपके किसी काम की नहीं है। और मान लीजिए जैसे ट्रैवलर होता है तो रेस्टोरेंट होटल सेल्समैन के लिए क्या होता है कि उसे हमेशा अप टू डेट रखना पड़ता है प्रोडक्ट प्राइस को।
तो फ्रेंड्स I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए इस वीडियो को। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे वीडियोस लाता रहता हूँ। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।